कि सभी दस्टकों को नमस्कार प्रणाम में अब कि सभी प्रकार के हिरिदय मानसिक मस्तिष्क सम्मंदि जितने सारे बीमारियां हैं मोटापा कलस्ट्रल उच्च रक्तचाप निम्रत रक्तचाप स्त्री रोग और पुरुसों के जो गुप्त बीमारियां हैं इसमें क्या खाएं क्या ना खाएं इस बार में बोलना चाहता हूं इन सभी बीमारियां की मुख्य तो चार पांच कारण हैं इन में से पहला कारण हैं हम जल कम पीते हैं जली जीवन हैं और बिना जल से ना खाना बनता है ना पेड़ पोदा जिन्दा रहेगा ना संगसार चलेगा इसलिए पानी यदा पिना हैं पानी पीना का बीदय है जितना बजन है बजन से 10 भाग करें जितना दो खटा के पीए और ठाथ 000 7 सब्छे कि map लिटा ऑर जदी ज्यादा भी है पांच लिटर पीएगा चलेगा आधा लिटर एक लिटर कम बेसी चलेगा एक बोड़ों को लिए हैं छटे बच्चे के लिए उमर और बजन का अनुसर आधा लिटर दो लिटर पिलाईए जल नहीं पेंगे तो टेंसन बड़ेगा और टेंसन बनने से हाइपर टेंसन से लेके हिर्दय रियोक से लेके अलगला नार्वाज सिस्टेम बहुत सारे ब्लोके जाएगी आप जितने गोली खाएं जितना दबा खाएं वह कुछ काम नहीं करेगा कुछ तो राज मिलेगा कुछ समय के लिए पारमानेट इलाज नहीं हुआ इसी तरह मुंग खुला रखेंगे तो ब्लोकेज करें नार्वाज सिस्टेम में बीपी बढ़ेगा हाट काई ब्लोकेज होगा इसलिए होटों को लगा के रखें जब बात करते समय खाते पीते समय श्रीप खुला रखें 24 गंटे में इनको ध्यान दें और जहां सुद्धवा मिलता है प्यो को भी नाक से ले नाक से चोड़े मैं बनना चाहता हूं फिर्दे और मानसिक समधी जितने सारे बिमारिया हैं और इसका सइद मोटापा कलोस्ट्रोल स्त्री और पुरुसों को जितने गुप्त बिमारिया हैं रप्तचाब आदी इन में से हम क्या खाएं क्या ना खाएं हिर्दे संबंदी ओ नाले मिठाई चकलेट्स गूड जैम दब्वेबाला सुरक्षित भोजन गुलगोपे केक्स और इसी परकार कंद मुल जिसे सकरकन बलते हैं तेली भोजन शुखे मेवे और गीरी सराब नसला पतार्थ और तंबाकु बा तंबाकु संबंदी चीजे नाले क्रीम चिकनाई और इसी परकार केला सेव चुआरे कश्टर नाले चाह कफे भी नाले कफे पीने से भी पी बढ़ती है इसी तरह नाले ज्यादा मशाला और खटी मेर्च तेल कहुआ चिनी बचिनी से बनावा समान नमक ज्यादा नाले जितने कम ले उतना अच्छा है इसी तरह कच्चा केला बैगन आलू मैदे घी पॉलिस क्या क्यों चावल अधी ना खाएं ब्रमचरियं जथा सकती पालन करें सब्ता में एक दिन उपावास करें तो आच्छा है खाना चवाके चवाके के लें एक मुठी को 22 बार तक या 20 पूच्वच्वधा चवाके लें खाथ तसमें पानी ना पीए पानी पिया तो आदा घटोड़ चटिके नस्ताखना करें नस्ते खने का एक दूगंटा चुट तो बढ़िया है दिन में नहीं सोना चाहिए इस से राद में गहरा नीद आती है साम का भजन सुरीदे का पहले ले ले और थोड़ी मात्रा में ले हलका ले और सब्ता हमें एक दिन उपवास करें तो अच्छा है निम्बुकारस जल में मिलाकर अबस्टा पीएं सुबा जगने का बाद राद में सोचे समय इस से को समरन करें घ्यान करें और इससे भी पी नहीं बढ़ती है और बिपी विर्दी को कम करने में ये चीज़ें सहब है नखाएं केक पिस्ट्री नान रुमाली रोटी नूडल्स पीजाब बर्गर और नमक और ना ले तो अच्छे बातियां तो कम लें तेली चीज़े डिबा बंद खाते पदार्थ मखन घी खोया मलाई मांग्स पनस्पति घी से बनावा समान मैदा ब्यस्टन के तेलो हे पदार्थ गरिष्ट भोजन कटल काजू अक्रट पिस्ता अधी सुखे मेवे शराब अच्चार चटनी मांग्स तेले पापड बिस्कूट अलू चीफ्स धंबरपान अधी निसी थे ना खाएं पेपसी कोकोकला अधी कोल्ट निस भी ना लें नमोग एड़टी के लिए 24 गंटे में तिन से पांच गराब नमोग जरूर है जो सबजी हम खाते हैं उससे मिल जाता है और हाई पीप वाले नमोग जितने कम ले और उतना अच्छा है लो पीप वाला थोड़ा नमोग ले सक पीए जीनता ज्यादा सोक ना करें चक्कर आने पर लो पीप वाले को एक गिलास पानी में दो चमो जोदी गुड़ मिला के पी लेते हैं तुरन चक्र ठी हो जाता है बाहाम मुना का भी चूश सकते हैं बात एक गिलास पानी में थोड़ा सा नमोग चुटकी भर नमोग और गुड़ मिला के भी पीशकते हैं बीमार वाले हैं परंतुले ग्योंका आटा कम अत्रमें बाजारा एवं ज्वारा मूप साबू तथा अंकुरित दाले काले चने हरी पत्तेदार सब्जियां पालग मेथी वत्वादी इस तरह अजवाई मुना का अध्रक नीमबू लोकी स एक ग्लास ले लेंगे उसमें पूदिना पता साथ भी मिला के ले सकते हैं परंतु जिदी लोकी का जूस कड़ों होगा नहीं पीएंगे फैंक देंगे बाग किसी को पिलाएंगे नहीं विमारी बढ़ जाएगी इसी तरह तुलसी का पत्ते तोरे पूदिना परवल सहीजन बढ़िया है स्वाजन का पत्ती बढ़िया है स्वाजन पत्ती भी खाएंगे तो भी पी घड़ता है इसी तरह अनानौस बादाम और करेला अधि लेंगे अंगुर मोसमी पपिता अनार संत्रा सेउ अम्रूत अनानौस बिना मलाईका दूद छांच और जुन छाल जी उबाल के पीदा तुरिदे रोग और हिदे से संब्धित विमारिया होती है जैसे कि उच्चो रख्तचाप निम्नर रख्तचाप मानसिक विमारिया जैसे कि अनिद्रा मिर्गी डिप्रेशन बैचनी बैचनी सीर दर्थ अत्य धिक चिन्ता शोक भई करना उच्चो याद सकती में कम जोरी पागल पन उनुमाद हत्ल में गरम होना लकवा सरीन में कम पन पार्किसन कभी-कभी आखों के आगे अंधरा सा मालूब पड़ता है देल घबरता है धड़कन गंबेशी होता है बार-बार इसको उल्टी करने का मन करता है आवाज ठीक से नहीं निकलता है बेबुन्यात भाई फोबी या रोक छोड़ी बातों में घबरा जाती है और निच ठीक से नहीं आती है डरावन सपने आती है हतलिया में पसना निकलता है आवाज ठीक प्रकार से निकल नहीं पाती किसी को सेक्स में रूची खतम हो जाती है सेस की कमज़री अनुभब करने लगते हैं पेट खराब रहता है इपेचेनी भी स्तिरियों लोगों को जादा होती है इसी तरह मस्तिश को रोग में और लकवा मल्टिपल सलेरोसिस, मस्कुला डिस्ट्रफी, चलने पाना गिर जाना, मायोपेथी, सेरेब्रोल, पॉलिसी, पारकेशन, पोलियो, मिर्गी, हिस्टेरिया, मल्टिपल सलेरोसिस में और यास्ट्रक्ति कम होना, कमपन होना, रब बढ़ने पर इस रोगों से सरीर के निचले भाग, अंगों में कमचूरी, भारीपन, कड़ापन, सुनापन हो जाना, हाथ में कमपन होना, और इसके प्लमक कारण है, सुरुसुरी में पैसा करने में कटना ही होती है, फिर बाद में अपने पैसा निकल जाता है, इसी तरो मस्कूलर डिश्ट्रवी में चलनी पाना, और चल चलते गीर जाना, माय पैसी में सरीर टेड़ा हो जाना, लक्छने, इसी तरो मानसी ग्रोग के बाद, इदरोग में धड़कन होना, फिर देप, पेस्यों का शिकुड़ना, और दिल का दोरा, शिराओं का फूल जाना, रक्त संचार की कमी में हिर्दय की तिप्रो पीड़ा होना, और जिसे की बाइकंदे अदाए हाद में धर्द होना, हिर्दय की आकार किया समनाता, हिर्दय के आसपास तरल पदार्थ इकाठा होना, हिर्दय में अबरोद हाट ब्लोकेज, कमपा में पस्यन आना आबाद चली जाना समग सक्कत में कम जोरी & और पस्टने में भीगु की ऑदेखर तब Excellence, जीव में शंबंदित भीमार्यां एक थिदय गति में नियंद्रण कांग में दर्द शिड़ी चलने में सांस पूलना आधी ही दे रोग और मारसे सम्भंधी जो भीमार्या है उच्छ रखतचाप आर मुटा पा रोगियों अश्टिरी लोग स्थी शम्बंधी जो भीमार्या है यह चीदिढ़त नाखाई आज तो चीज़ाब कोलेस्ट्रोल माइग्रेन सीर्दब और वो साथ डिप्रेशन मेन ले तो जिनको यह विमारियां है यह लोग जो पत्थे-पत्थे हैं क्या खाना है क्या नहीं खाना है इसको जो नहीं खाना एंग बिल्कुल ना लें जो ठीक हो जाएंगे पीज-बीज में थ सरस्क्राइब में लगे साफ orche tom तो इससे घृट मैंस Andraesh Sharia, जिनको मुटापा है नाल ले चावल, रोटी, नाला दिना लें, साक्सव जादा ले हैं, पानी वाल समझ जादा लें जिसा, खेरा ककड़ी तर्भूज खर्भूज गाजरित्यादी पानी वाला समन जादा खाएं और टेंशन में ना रहें ज्यादा ना सोचें इससे मटपा घड़ जाता है इसी तरो बीरूत आहार भी ना लें जैसे नमक का साथ चीनी मिला के लेना दूद में अंकुरित खाना इसी ख खेरा और दही लेना इसी पर का बीरूत आहर ना लें और जो हिंदी नहीं समझ पाते हैं तो पतेंजली का एक कितावे ओश्र दर्सन अपने अपने प्रांतियों भासा में या इंग्लीज में खरिद करके रोगानुसर पत्थियों पत्थियों हिद्यों उच्छरक तक्चा में क्या खाना ने खाना देग लें और विरूत आहर भी क्या खाना है किसका साथ नहीं खाना है मिलाके उन तो भी देग लें शवी को ओम प्रणाम नमस्कार